हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आपके अपने चैनल में आप लोग का स्वागत है। फ्रेंड, आज हम आप लोग के लिए current affairs के क्वेश्चन ला दिए हैं जो आपके लिए बहुत ही कॉम्पिटेटिव एग्जामों में इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो फ्रेंड, हम आपको एक जून से पाँच जुलाई के सारे क्वेश्चंस बताने वाले हैं। हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक जून से पाँच जुलाई के और भी current affairs के क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो इसलिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला है, अंतर्राष्ट्रीय जैज जैज दिवस हर साल किस दिन को दुनिया भर में मनाया जाता है? ठीक फ्रेंड, तो पहला ऑप्शन है चौबीस जुलाई, दूसरा है पच्चीस जनवरी और तीसरा है तीस अप्रैल और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड तीस अप्रैल। फ्रेंड, आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जल्दी से हमारे क्वेश्चन बताने से पहले, ऑप्शन राइट आंसर बताने से पहले आप उसमें कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको जूमिंग कर लेता हूँ, अच्छे से आपको दिखने लगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पशु चिकित्सक दिवस 2022 की थीम क्या है? तो पहला option closing gaps in asthma care और दूसरा है स्ट्रेंथनिंग वेटनरी रेशनेस। ठीक फ्रेंड, इसका हिंदी मीनिंग आपको हम बता दें तो इसका हिंदी मीनिंग होता है पशु चिकित्सक लचीला लचीला लचीलापन, सॉरी फ्रेंड, लचीलापन को मजबूत करना और दूसरा है जर्नलिज्म अंडर डिजिटल, ठीक, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है स्ट्रेंथनिंग वेटनरी रेशनेस। ठीक फ्रेंड, इसका हिंदी मीनिंग मैंने आपको बता दिया, पशु चिकित्सक लची लचीलापन को मजबूत करना। तो इसका राइट आंसर सेकंड वाला है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थल सेना के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? थल सेना के थल सेना अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पहला ऑप्शन दिनेश शर्मा, दूसरा ऑप्शन राजनाथ सिंह, तीसरा है बी एस राजू और चौथा है इनमें से कोई नहीं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है फ्रेंड, क्योंकि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम देते हो तो इसमें जरूर पूछा जाएगा थल सेना अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन दिनेश शर्मा, दूसरा राजनाथ सिंह, तीसरा बी एस राजू और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है बी एस राजू को थल सेना अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस हर साल किस दिन को मनाया जाता है? हर साल किस दिन को मनाया जाता है? पहला ऑप्शन एक जनवरी, दूसरा ऑप्शन एक मई और तीसरा ऑप्शन चौबीस जुलाई और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस हर साल मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे भी जाते हैं फ्रेंड। ठीक, इसको आप लोग अच्छे से एक कॉपी कलम पे नोट भी कर सकते हैं वीडियो देखते समय। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
एक मई को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो पहला ऑप्शन महाराष्ट्र, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा बिहार और चौथा तमिलनाडु। तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने एक मई को अपने राज्य स्थापना दिवस मनाया, अपना राज्य स्थापना दिवस मनाया। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व टूना टूना दिवस विश्व स्तर पर हर साल किस दिन को मनाया जाता है? ठीक फ्रेंड, किस दिन को मनाया जाता है हर साल? तो अभी ये रिक्त स्थान है, थोड़ा सा इसको, हाँ अभी आपको दिख रहा होगा, ये आपको अभी दिख रहा है, हाँ सेट कर लीजिए भैया। हाँ अब ये आपको दिख रहा है विश्व टूना दिवस विश्व स्तर पर हर साल, अब रिक्त स्थान है यहाँ पे, को मनाया जाता है पाँच जुलाई को, चार अगस्त को, दो मई और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दो मई को। ठीक फ्रेंड, इसका राइट आंसर है दो मई। दो मई को विश्व टूना दिवस विश्व स्तर पर हर साल मनाया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन है नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है? यहाँ पे रिक्त स्थान है, तो किस राज्य, किस राज्य राज्य का, किस राज्य में सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया? पहला ऑप्शन बेंगलुरु, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा उत्तर प्रदेश और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु। बेंगलुरु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 में ले महीने में सेवा का जीएसटी का सकल राजस्व संग्रह कितना था? तो पहला option two point one point two seven lakh crore रुपया और second option one point six eight lakh crore rupees और तीसरा one point five zero lakh crore rupees और चौथा इनमें से कोई नहीं। इसका हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर है ये वाला 1.68 लाख करोड़ रुपया, ठीक, रुपीस। तो चल इसका राइट आंसर है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
किसके अनुसार महामारी से सबसे ज़्यादा प्रभावित भारत की अर्थव्यवस्था तेरह साल में ठीक हो पाएगी? पहला ऑप्शन एसबीआई, दूसरा आरबीआई और चौथा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसमें ऑप्शंस नहीं है। तो इसका राइट आंसर है आरबीआई के द्वारा। आरबीआई का कहना है कि महामारी से भारत प्रभावित हुआ है और अर्थव्यवस्था तेरह साल में ठीक हो पाएगी। ठीक फ्रेंड, तो ये भी बहुत काफ़ी पूछी जाने वाली क्वेश्चंस हो सकती हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामों में, एसएससी के एग्जामों में। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पहला ऑप्शन तरुण कुमार, दूसरा संजय कपूर, तीसरा रोहित और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है तरुण कपूर। तरुण तरुण कपूर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस का 2022 की थीम क्या थी? तो फ्रेंड इसको आप बहुत इजीली में समझिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक फ्रेंड, जर्नलिज्म अंडर डिजिटल, इसका ये तीसरा वाला ऑप्शन जो है राइट आंसर है, जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सिगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व ये आपको काफ़ी ध्यान देने वाला चीज़ है कि थीम बहुत पूछा जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Report without borders world press freedom index 2022 में भारत का रैंक क्या है? पहला ऑप्शन 125, दूसरा ऑप्शन 120, तीसरा 150 और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है 150। Report without borders world press freedom index में 2022 में भारत का रैंक 150 पे रहा है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हर साल किस दिन विश्व स्तर पे मनाया जाता है? पहला ऑप्शन 4 अप्रैल, दूसरा 1 जनवरी, तीसरा 3 मई और चौथा इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस विश्व स्तर पर मनाया जाता है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा फास्ट बताऊंगा मैं फ्रेंड, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। विश्व अस्थमा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? जनवरी के पहले मंगलवार को, फरवरी के पहले मंगलवार को, मई के पहले मंगलवार को और चौ तीसरा है इनमें चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है मई के पहले मंगलवार को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसे आप नोट्स कर सकते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
इसे नियुक्त कर लिया जाए। हाँ, हो गया। निम्नलिखित में से किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीजीटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? पहला ऑप्शन नेहा सिंह, दूसरा रिया गुप्ता और तीसरा संगीता सिंह और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है संगीता सिंह। संगीता सिंह को सीबीटी का अध्यक्ष नियुक्त किया है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का। ठीक, चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व अस्थमा दिवस 2022 की थीम क्या थी? ठीक फ्रेंड, तो इसका राइट आंसर है, इसमें फ्रेंड ऑप्शन इसलिए नहीं बताते हैं क्योंकि कंफ्यूजन काफ़ी हो जाता है, तो इसलिए इसकी राइट आंसर मैं आपको बताऊंगा इसका। तो इसका राइट आंसर है विश्व अस्थमा दिवस 2022 की थीम क्या थी? तो इसका थीम था closing gaps in asthma care, closing gaps in asthma care. तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ला लीगा कौन सा संस्करण हाल ही में रियल मैड्रिड ने जीता है? लाल लीग लीगा का कौन सा संस्करण हाल ही में रियल मैड्रिड ने जीता है? तेईसवां, पैंतीसवां, बारहवां, इनमें से कोई नहीं। पैंतीसवां संस्करण ला लीगा का रियल मैड्रिड ने जीता है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारहवां, कोयला खनिज दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? पहला ऑप्शन पाँच जुलाई, दूसरा सात अगस्त, तीसरा चार जुलाई और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है चार मई को कोयला खनिज दिवस हर साल मनाया जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको आप नोट्स कर लीजिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? पहला ऑप्शन पाँच मई, दूसरा सात जनवरी, तीसरा चार फरवरी और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर पाँच फरवरी को विश्व पुर्तगाली भाषा दिवस हर साल पाँच मई को मनाया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विश्व हाथ स्वच्छता दिवस डब्ल्यू एच एच डी प्रतिवर्ष किस दिन दुनिया भर में मनाया जाता है? पहला ऑप्शन सात मई, दूसरा पाँच जुलाई और तीसरा पाँच मई और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है पाँच मई को डब्ल्यू एच एच डी प्रतिवर्ष मनाया जाता है, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, पूछा जाता है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यही था और मैं आपसे क्वेश्चंस, ओरल क्वेश्चंस पूछ लेता हूँ, आप इसका कमेंट में आंसर दे दीजिएगा। तो फ्रेंड हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री किस देश का दौरा किए हैं, इसको आपको कमेंट में बताना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें।